अब दोस्तों आज फिर एक नए टोपिक पर बात करेंगे मेरे पास ये ट्रेक्टर आया है महिंद्रा 557 डी आई तो टोचनों के पर पास ट्रेक्टर आया है अभी में इसको बाहर निकालेंगे डायरेट हमने वर्क्शोप में इसको टोचन सहीद ही अंदर ले ले क्योंकि ट जो क्या करान निकलता है कि वज़े निकलती है वैसे जिए टेक्टर है यह पूरा इसके जो बोनट है कि वह हमारे पानी में जा चुका है मतलब अ पर दो ये पान पूरा पानी में ब्रूब गया था यह मानों आप निकाल आप तो देखिए कि इसके कारण है पूरा निकलती हुए फेसे सट्रारट करके रिक नहीं किया है उन्होंने बोला जैसे यह पानी में गया था उसके बाद हमने इसको करने कोशिश की और ना ही कुछ दखका लगाया कि स्टाड करने कोशिश की तो अभी अमने इसका जब कल आया था तो इसका इंजिन घूमा के देखा तो वह भी घूमने रहा है और इसके जो एर किलेनर है इसमें आप देख सकते हैं इस तरकी का निकला है कि अच्छानक से पानी बढ़ जाता है तो उस पोदिशन पर हम क्या करें विडियो बनाया है पानी जाने की अलग वज़े होती हो रेक्ट पूरा ही पानी में चल जाता है तो उसके दिख्काद हो सकती है या फिर आप नदी तलाव में से निकल कि अच्छानक पानी बढ़ जाता है एक तरह मारा कि पानी में जाने के बाद थोड़ी तरह खड़ा रहे जाता है जो भी उसमें प्रोब्लम होती है वह आज हम बात करेंगे तो सबस्पिल इसका इंजन गुमा के देखा हमने इसका इंजन नहीं गुम रहा तो सबस्पिल इ देखना इसके चेक किया है तो हमें इसा लगा है अब ही परजेंट टाइम कि गयर ओईल में जो यह पानी मिक्सी नहीं हुआ है और युनों ने इसको सटार्ट भी नहीं करा अगर मिक्सी भी हो गया होगा तो मैं उसको वेसे निकालने कोशिक करेंगी यह अभी आप देख स इसको हमें चालो करना है वैसे तो में और भी बहुत सारा काम है और वीडियो लिए बना रहे हैं ताकि आप लोगों को जानकरी मिल सके कि मालो पानी में टेक्टर जाने के बाद इस तरीके से उसको स्टार्ट करें ताकि आपके बिना कुछ सी नुकसान के वापस टेक्टर हूसके और किन-किन चीजों द्यान देना होता है और और इसका बोल्ट ओपन किया है और यह करेंदे इसको गुमाने के चेक करेंगे आज को कोशिच कर कुमाने की गुमरा निढ़ना की एधर सीधा सीधा इसको क्यों है करेंगे गूम रहा ने घूम रहा तो उसका आगे क्या प्रोसेच्चर रहता है उसके बात करेंगे डिजल वेकर है भी चेक करेंगे डिजल में तो पानी नहीं गया वो सारी चीज़ें इसकी चेक करना पड़ेगी अंक्रित गुमांगे चेक करें गुमरा थोड़ा थोड़ा कलता थो बोल रहा था निगुमरा चाहिए है कर लेना चैक कर ले आवह ने और चेक्ट कर लेना है सबस्कत्राइब तो अब है इस्टरीके में है और ये इस तरहिकर से होता है अगर और घुम्म जाता है तो ये इस तोने के फुल चांस है पिए इसकी क्या पोजिशन निकलती है बेटरी में करें नहीं करके देखेंगे चुए अधर चेक करेंगे इसके तंकी में फानी चेक कर लेंगे एक बार तेंगे तंकी में तो पानी नहीं है इंजन इसका कि घूमा है बिना किसी तो काउट के कलम ने इसको चेक किया तो सकता है इसके फेन बेल्टे सिलिप मार रही हो तो इस वज़े से भी इंजन घूम नहीं पाता है तो अभी इसका इंजन घूम रहा है अब इसका तुर्षता में इसका आईल चेंज करना ही है फिर भी एक बड़ अलका सा इसको में की कुछ है की से चेक करेंगे कि इस पानी थे अपने तो नहीं है अपनी इस में पानी है ऊचार तो यह तो इससका एकदम से हमने को? पानी निकला है पानी गया है ये डिविल बात है इसका इंजन का वेवे हो चेंज होगा तो इस तरीक से इसको दिरे दिरे कि बैद कि ये तो आप दैख 2050 इसमसे पानी दि दि अगर आ समानलो नाय डलवाय है मुआ मैं माले जी अगर आपने इंजन का विल चेंज कर वाया हब पीछे का या थो इस तरीके से पानी को लेना ना विना स्टाट किए तरह बिश्टर कर लेते हो तो फिर गुछ भी इसका निनिकलागा अभी आप देख सकते हैं वह दो दिरे दिरे पानी के बूंदे गरी और नीचे स्मय पांदे में पानी है कि यह सी में से निकलाया की और अब इसको स्थार्ट करके दिखाएंगे बेटरी दूसरी रखके के बल कि यहां से सक exclus करना लगाना है तो अभी इसको स्थार्ड करना पड़ेगा और अब आपको पंपोग रहे पोलोड ले लेंगे और यहां से इसका नट खोल के देखे लेंगे इसमें पानी तो नहीं यह डिजल का पानी भी कैसे निकालना है वह भी हम आपको पता देंगे इसमें वैसे महिंतर कंपनी को सेबरेट फिल्टर देना चीह मेरे साब से यहीं से इसको चेक करेंगे और दिरे यह से डिला कर दिरे दिरे मालो पानी होता हो तो वलकल का दिरे दिरे डिला करता रहे आज वैसे तो यह इंजन कम्लीट है मतलब इसके पिश्टन पर पानी नहीं जाता तो इसका इंजन गुपना पुसिबल नहीं था उसका एक कारण होता है इसमें से एर कीलेनर में से पानी नहीं गया अंदर वह अलग केस होता है उसके उपर मैंने वीडियो बनाई हुई है अगर आपने वो नहीं देखी तो चैनल पर जाके ओव देख सकते हो एर की लेनर के माध्यम से पानी जाता तो फिर क्या कि हमें सावधानी रखने पड़ती है यह टेक्टर आप अपने अ कंशन देखसे पानी गया से हुछ पानी में चला गया था इसी कारण यह थो पानी इसे पक्तर झारा रेता है वह यह पानी है फिसको पानी में लेके पाल करने को किन यह तो किस तरीख से उसको पीछ kind भी पीछे स्वार्हास थूड़ सा दीला कर लिख विन कर लिख सकते कि पिछे इस बिल्कुल भी पानी लगा दे और पैघंजो कião घूम रहा है दिहर दिरे इसको टपकने देंगे पर इसको एक बार लगा के बैटरी चेंज करके सटाट करके देखेंगा स्टाटथ होता नहीं होता है कि I'm कि मैं पाणिे और छेममेर के यूठ कंदित पानी में सिंसे यह नहीं है और चेंबर गचेमदब सर्थ आप जब तक अंडिक है करेंगे तब तक आपको यच्थ सुरक्षिद यह सब करने पड़ेगा में चैंज करना पड़ेगा है अभी उसको बैटरी दूसरी लगा है कि इसको इसको इसका परफोंएंस रहता है अम्हेर आसमस्पूंट उस्टाइट ओगा कोई दिख्कत निए जय में सिषितन पर ओपानी नहीं तो इस स्टाइट वह प्रॉर्ब्लम आ雲 नुटल लेक को 1000 पर अहीं ताइड गर उसको ताइड गर उसको ताइड गर उसको इस तो हम इस्सके खरव हो जा रहा है अ-चैन निस्टाड रहा है से अरजू रिये कर्ण देंगे लिया प्रदेशन गूम रहा है वैसका में ये प्रक्राइड तो अच्छ नब में दिक्क्त आई इस तो कि थक्त लेले हो जाफ के साथ लेंगे दक्त ते तो दोस्तों एक्टर श्टार्ट निवा तो फिर हमने इसका इसका काम करवाया तो बिल्कुल खराब हो रहा था इसमें कलेज में भी पानी गिया है यह आप देख सकते हैं इसकी कलेज प्लेट भी चिप की भी है अब इसमें इसे पानी निकल रहा है अब यहां से दिखरा होगा शायद आपको इस प्लेट को लिया हमने और इसकी अंदर की कंडिशन में मैं दिखा देता हूं आपको यह कंडिशन इसकी पानी पानी भरावा पूरे में तो इसकी कलेज प्लेट भी चिप की भी है कॉं कि तो अभी एक बारने में इसके इस्टार कर लिया हैं अच्छे सेस इस्टार्ड होगाए और और अब इसको बंद कर देते हैं तो अभी यह स्टार्ट तो हो चुका है और भी हमें इसका बहुत सारा जोग करना है तो जब अब ट्रेक्टर पानी में चला जाता है तो तो कि यह दिक्कत होती है ज्यादा समय तक खड़े दिने पर जैसे आपने ट्रेक्टर को दुलवाया और धोके भी अगर आप खड़ा कर देते हो तो यह भी प्रोब्लम हो जाती है अभी इसको स्टार्ट करके श्टार्ट तो हो ज सब्सक्राइब करते हैं यह ट्रेक्टर मैंने स्टार्ट किया अभी अगर यह जालें अगर यह जैसे हम यह डालते हैं आगे बड़ता है कलच दबावा है यह दो गहां कलच दबावा है अगर देख लेंगे हमारे ट्रेक्टर में उतर जाता है किस तरीके से उसका हमें पानी निकालना होता है कलच में से विशेश कर कलाज इंजन और पीछे मिना स्टार्ट करें हम इसका सारा पानी निकाल सकते हैं पर वागे अगर स्टार्ट कर दते हैं तो दिक्कत हो जाती है तो तो मिलेगा नेक्स्ट टूडियो में झाल झाल सकते हैं तो मिलेग झाल सकते हैं